जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DEFENCE GYAN यूट्यूब चैनल। तो एक बहुत बड़ी खुशी की बात निकल के आ रही है, भारत की जो इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री तिरुचिरापल्ली है उसने एक नई असॉल्ट राइफल को बनाया है और इस असॉल्ट राइफल को जो है ए के फोर्टी सेवन जो है उसका कॉम्पैक्ट वर्जन आप कह सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ये असॉल्ट राइफल रहने वाली है। तो चलिए जानते हैं इस बेबी तार असॉल्ट राइफल के बारे में। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरे अंत तक जरूर देखें। न्यू असॉल्ट राइफल को इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने डेवलप किया है, उसको बेबी तार कहा जा रहा है। तार जो यानी जो शॉर्ट फॉर्म है Trichy Assault Rifle की, जिसको इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने ही डेवलप किया है, जो कि कह सकते हैं कॉपी है ए के फोर्टी सेवन की, लेकिन उससे ज़्यादा एडवांस है और उससे ज़्यादा अच्छी है। ये seven point six two into thirty nine M M पे बेस्ड है, जो कि काफ़ी पावरफुल कैलिबर है। और दूसरी बात, जो बेबी तार असॉल्ट राइफल है, जो कॉम्पैक्ट वर्जन है, जिसके बारे में हम आज आपको बताएंगे डिटेल में, ये जो है ए के फोर्टी सेवन का कॉम्पैक्ट वर्जन है, काफ़ी हल्का है, काफ़ी ज़्यादा छोटा है, आसानी से आप इसको कोट में छुपा के ले जा सकते हैं। और इसको जो है काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन, जो अर्बन ऑपरेशन होते हैं, जो शहर में होते हैं ऑपरेशन, उनके लिए काफ़ी अच्छी है और जो पुलिस फोर्सेज हैं उनके लिए भी काफ़ी। जो बेबी तार असॉल्ट राइफल है ये भी gas operated automatic assault rifle है। इसको डिजाइन और मैन्युफैक्चर जो किया जा रहा है वो किया जा रहा है इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो तिरुचिरापल्ली में है उसके द्वारा इसको ही निर्मित किया गया और डिजाइन भी किया गया। इसका जो वेट है वो 2.7 केजी है, जो कि काफ़ी कम है, करीब करीब एक किलो कम है जो ओरिजिनल ए के फोर्टी सेवन होती है उससे। वहीं जो लेंथ है वो 19.2 इंचेस है इसकी ओवरऑल लेंथ, जो कि स्टॉक फोल्डेड है। वहीं जो बैरल लेंथ है वो 8.3 इंच है। वहीं जो ओरिजिनल ए के फोर्टी सेवन थी उसकी जो लेंथ थी वो 16 इंच थी, तो काफ़ी ज़्यादा छोटा कर दिया गया है, इसका बैरल को काफ़ी छोटा कर दिया गया है, तो इसी वजह से कॉम्पैक्ट साइज में है। वहीं जो कार्ट्रिज की बात की जाए तो इसमें जो कार्ट्रिज यूज होता है वो seven point six two into thirty nine M M का होता है, जो कि ए के दो सौ तीन जो असॉल्ट राइफल है उसमें भी यूज किया जाता है। वहीं जो इसकी इफेक्टिव रेंज है, क्योंकि इफेक्टिव रेंज तो कम हो जाएगी जब उसका बैरल छोटा हो गया है और कॉम्पैक्ट साइज में आ गई है, तो इसका जो मतलब इफेक्टिव रेंज है वो ऑलमोस्ट डेढ़ सौ मीटर है, यानी 150 मीटर इसकी रेंज है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी होती है अगर आप काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन में इसको यूज करते हैं, काफ़ी अच्छी। इससे पहले जो है भारत ने मशीन पिस्टल भी डेवलप की थी और ये जो है नए नए हथियार इस दिनों डेवलप किए जा रहे हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है जो भारत की स्वदेशी वेपन इंडस्ट्री है। ये एक मिनट में जो है करीब करीब 700 राउंड पर मिनट फायर कर सकती है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी है। और इसमें जो मैगजीन लगती है वो 30 राउंड मैगजीन ही लगती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। इस प्रकार की जो कॉम्पैक्ट वर्जन है ए के फोर्टी सेवन के, आपने कई जो टेररिस्ट होते हैं उनके पास देखे होंगे, ओसामा बिन लादेन के भी पास। इस प्रकार की जो एसेसरी हैं जिसमें स्कोप है और जो रेड डॉट होता है वो भी अटैच कर सकते हैं। और दूसरा जो हमारे इंडियन वैज्ञानिक हैं उन्होंने दो तीन चीज़ें जो थी जो उनके सामने प्रॉब्लम आती थी उसको भी सॉर्ट आउट किया है, जैसे कि बैरल हीट हो जाता है क्योंकि सेवन पॉइंट सिक्स टू काफ़ी पावरफुल राउंड है, कैलिबर है। और दूसरा जो था जो फ्लैश जो है काफ़ी ज़्यादा इसमें से चमक मारती थी जब कारतूस फायर होता था, तो उस टाइम पे जो है जो हमारी जो पोजीशन रिवील हो जाती थी। तो इसका भी सॉल्यूशन ढूंढ लिया है भारत के वैज्ञानिकों ने। तो इसके लिए उन्होंने जो है इंसुलेटेड सिस्टम का यूज किया ताकि जब हम ग्रिप बनाते हैं आगे बैरल पे तो उसमें जो है हीटिंग ना हो और हाथ गर्म ना हो। दूसरा जो है फ्लैश हाइडर लगाया गया है जहाँ पे जो मजल होती है वहाँ पे। तो इन दोनों चीज़ों का जो है सॉल्यूशन ढूंढ लिया।
जो
Baby TAR है यानी Trichy Assault Rifle जो है भारत की, उसका जो कॉम्पैक्ट वर्जन है अभी ये प्रोटोटाइप ही बनाया गया और इसके ट्रायल भी चल रहे हैं और हो सकता है ये जल्द ही मास प्रोडक्शन में भी जाए। लेकिन जो मेरा क्वेश्चन है वो ये है, इसकी जो है कॉस्ट भी काफ़ी कम है, करीब करीब जो है पचपन हज़ार के करीब है। तो मैं जो पूछना चाहता हूँ वो ये है क्या भारत सरकार को ऐसे स्टेप्स को सपोर्ट करना चाहिए ताकि जो भारत की जो डोमेस्टिक वेपन इंडस्ट्री है वो डेवलप हो सके और भारत के लोग जो है इस तरीके के एक्सपेरिमेंट करके जो भारत के वैज्ञानिक हैं वो आगे बढ़ सकें और एक नया वर्जन हम तैयार कर सकें। तो आप क्या सोचते हैं इसके ऊपर कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।